गाई आज की विडियो में आप लोगों के लिये वाले यहींड फोन की लेके आगे हो एंड आप लोगों को एक टेस्ट भी करके बताओंगा कि initial stage पर अगर आप लोग यह headphones को use करते हो तो आप लोग को क्या यहां पर performance मिलने वाली है यह जो headphones है यह आते हैं adcom company की तरफ से तो करते हैं हम लोग इसका unboxing and इसका full review so सबसे पहले हम लोग यहां पर box को open करते हैं तो box मैंने यहां पर एक seal फार्ड चुक हो इसकी एंड दूसरी seal यहां पर तो यहां पर यह था दन इसके बाद हमें यहां पर box content मिल जाता है यहाँ पर हमको UP8 headphones मिल जाते हैं इसी के साथ साथ हमको यहां पर यह warranty card मिल जाते हैं जो कि adcom company के तरफ से आते है इसी के साथ साथ हमें एक थेंक्यू voucher मिल जाता है और अगर आप लोग मेरी दी हुई लिक से जाते हो तो आप लोग को 10% का flat discount मिलेगा तो आप लोग जाए कि उसको check out कर सकते हो उसी के बाद हमारी यह जो headphones हैं यह आते हैं तो इनके आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो color है बहुत ही ज़्यादा interesting है और आप लोग काफी ज़्यादा funky look देगा आप लोग ने देखा यह जो Adcom के headphones हैं यह बहुत ही ज्यादा अच्छी quality हैं और under 400 रुपीज आप लोग को best मिल जाते हैं बट इनके साथ एक problem है इनके साथ हमें mic नहीं मिलता तो आप लोग को अगर mic के लिए चाहिए तो आप लोग इनको consider मत करना बट without mic आप लोग के लिए best headphone बन जाते हैं because इन में active noise cancellation आप लोग को मिल जाता है और वैसे भी अगर आप लोग headphones को use करते हो तो आप लोग को कोई भी यहाँ पे noise की problem नहीं होती है इसी के साथ साथ आप लोग को यह adjustable sizes के साथ मिल जाता है इसका जो size है वो adjustable हो जाता है और मुझको काफी ज़्याद अच्छा लगा अगर मैं इसको यहाँ पे wear करके दिखाऊं तो आप लोग देख सकते हो पहनने पे भी इसका जो look है वो काफी ज़्याद अच्छा आता है और अभी भी मेरे कानों में मेरी वी जो voice है वो काफी ज़्याद दबी-दबी हो रही है तो आप लोग यहाँ पे देख सकतो काफी ज़्याद अच्छे हैं और अगर आप लोग इनको style के लिए पहनना चाहते हो तो best हैं आप लोग इनको buy कर सकते हो इनकी जो best buy link है वो मैंने दे रखे नीचे description पे और वीडियो को like कर देना it's me unsendom signing off